क्या जेल के अधिकारी साजिस रच रहे थे कि एडी के अधिकारी को फसाया जा सके क्या जेल के अधिकारी साजिस रच रहे थे कि वहां के CCTV फुटेज डिलेट किये जाएं और जो संदिक्द व्यक्ति वहां बंद आरूपियों से मुलाकात कर रहे हैं उनकी पहचान शुपा जाया या ऐसे दस्तावेजों को गायब कर दिया जाया ये तमाम कई सवाल है जिन्हें सुलजाने की कोशिश कर रहे है एडी की टीम और इसके लिए बड़ा बाबू दानिस से लेकर जेलर नसीम और अब जेल सुप्रीटेंडेंट हामिद अक्तर को पूछताच के लिए एडी अंदर एडी के अधिकारियों के खिलाव जिस तरीके से साजी रची जा रही थी इसको लेकर एडी की ओर से जेल के तीन अधिकारियों को समझवारी किया जवाता है यह जानकारी भी प्राप्त हो रही है कि तमाम जो सवाल है वो यहाँ पर पूछे गए है जो है लधिक चक से और तमाम जानकारिया उनसे कठा करनी की भी कोशिश की जा रही है कि आखर CCTV फुटेज कैसे डिलेट हुए साथी साथ किस तरीके से तमाम जो आरूपी जो जेल के अ खोटाले से पुरा जाज को डायरा है वो शुरू हुआ था इस पूजा सिंगल को बिलाए गया था id करे ले उसके घद खनन Κो इन घोटाले मामले में आपने देखा हो जोग6 को बिलाए गया और क्ई लोग जिर्फतार भी इस बीच ये भी खबरे सामने आई कि मुख्यमंदरी हेमन सोरेन को भी एडी के ओर से समन जवारी किया था पाँचवा समन एडी के ओर से जवारी किया गया और इस बीच मुख्यमंदरी हेमन सोरेन एडी कारेले नहीं गया लेकिन अब जिस तरीके से ज्वेल के तीन बड़े अधिकारी को ईडी के ओर से समझ जवारी किया गया है तो कह सकते हैं अब आने वाले समय में तमाम खुलासे जो है वो किये जवाएंगे क्योंकि यहां पर यह कहा ज़ा रहा है कि एडी के अधिकारियों को किस तरीके से फसाया जाया हूं तमाम सडियंत्र जो है जो है जो है ज का रहा था कि संतोज जनक जो सवाल का जवाब है वो फिलाल ज्वेलर और बड़ा बाबू नहीं दिये हैं साथी साथ ये भी कहा जवा रहा है कि जिस तरीके से एडी के अधिकारियों के खिलाब जो सड्यंत रचाये जा रहा था जैसे कहा जा रहा है कि इस तरीके से एडी के अधिकारियों को फसाय जा है हलाकि तमाम जो सवाल है तमाम जो खुला से होंगे और एक और करके तमाम चीज़ें जो है वो सामने आएगी करिश्मा लगातार तीन दिनों तक पूछताच हुई है अब लगता है इडी भी अपने तरफ से सपस्ट करेगी और अगर इडी इतनी बड़ी कारवाई कर रही है पूछताच के लिए समझ जारी किया है तो इडी के पास भी कुछ पुकता प्रमान पुकता सबूत होंगे और कि अब आने वाले समय में तीनों को एक जगा भी बैठाया जा सकता है क्रॉस क्वेस्चन भी पूछे जा सकते हैं कि आखिर तीनों के सवाल में और जवाब में क्या क्या डिफरेंस है क्या क्या डिफर कर रहा है तीनों के जवाब में तो कह सकते हैं लेकिन एक बड़ा सवा के माध्यम सेम अपने दर्शकों को ये समझाने रों बताने की गोशिश कर रहे थे कि आज जब जेल अधिक्षक एडी कारेले पहुंचे थे तो पहले से ही ये अनुमान लगाया जवारा था कि जब वो यहाँ पर पहुंचेंगे तो उनसे घंटो पुछताच हुई गी और व वो भी संतोज जनक जवाब नहीं दे पा रहे थे लेकिन अब एडी का अगला कदम सुत्रों के हवाले से ये बताया जा रहा है कि तीनों को एक साथ बठा कर तीनों से सवाल पूछा जाएगा क्रोस वेरिफिकेशन यहाँ पर की जाएगी और ये भी जाने और समझने की कोशिश एडी के अधिकारी करेंगे कि आखर इसके पीछे जो मास्टर माइंड है वो कौन है क्योंकि प्रेम प्रकास के हाथ अगर फोन मिला है जेल के अंदर तो कैसे मिला और अन्य आरूपी के पास जो फोन उप्लब्द हुआ वो कैसे हुआ आखर इसके पीछे कौन है आखर किसके दबाव में जेल प्रशासन जो है वो काम कर रहा है तो तमाम चीज़े जो है आने वाले समय में इस पस्ट हो जाएगी और ये भी कहना गलत नहीं होगा कि जब आने वाले समय में चीज आनकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्वाद तो बताया जा रहा है कि एडी पुखता सबूतों प्रमानों के साथ आगे बढ़ रही है और जल्द ही इस पूरे प्रकरन का खुलासा होगा कि आखर वो कौन लोग थे जिनके इशारे पे इस तरह की साथ इस तरह च जा रही थी